नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल नेक्स्ट इस्टिटी पॉइंट में आज 17 जुलाई 2020 और 17 जुलाई 2020 से करेंट अपर के जितने भी महत्पून कोश्चन बनेंगे वह हम इस वीडियो में करने वाले हैं साथी साथ कोश्चन से जूड़े बता हुआ तो वीडियो अच्छो लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब और प्रेश दप्रेश लाइकन नबा देना ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिपिकेस आपको मिलता रहे हैं चलते आज को पहला कोश्चन है इस इट ब्लेट्स नामक पुस्तक का विमोचन किया यह पुस्तक किसके दवरा लिखी गई है फिक है इस पुस्तक के बारे में आप से पुछ गया है तो इस इक ब्लेट्स जो नामक पुस्तक विमोचन किया गया है इसके जो लेखा के वो है इसका राइट अंसर जो हो जाएगा आपको ओप्सन नमरr A यहन्य की इस्टिफन कि इसका right answer है ठीक है दोस्तो next question है हाल ही में किस राज्य सरकान ने traffic penalty के लिए HD Apsi Bank के साथ समझोता किया है इसका जो right answer हो जाएगा वो हो जाएगा आपका option number D यानि कि जारकन जारकन की राज्य सरकान अभी हाल ही में traffic penalty के लिए HD Apsi Bank के साथ समझोता किया है ठीक है यानि कि जो traffic पर penalty लगती है यानि कि जो challenge करता है वो अब directly आप वही पर bank पहले कर जाना पड़ता था और वहाँ पर जाकर आपको challenge कटवाना पड़ता था लेकिन अब क्या है HD Apsi Bank से एक जो पी ओएस मसीन आती है ठीक है पी ओएस मसीन होती है जिसमें आप अपना ATM स्वाइब करके वहीं से आप डिरेक्टर पेसे या चालान जो रहता है वो कटवा सकते हैं ठीक है कुछ एप launch किये गए है जहरकन की राज्य सरकार द्वारा जो कुछ इस प्रकार है दूर्दसन के साथ मिलकर school class जो online school classes शुरू होई थी उसमें दूर्दसन के साथ मिलकर जहरकन की राज्य सरकार ने school class startup की इस्टार्ट की थी यहांपर सहराई को आ स्ट शुर्ए और कोश शुरू बनता है विरसाहरिवग्रम योजना जो है ज्यार्कन की राज्य सरकार द्वारा अभी शुरू की गई है निलामबर पितामबर जल सम्रद्धी योजना यह भी ज्यारकन की राज्य सरकार दुरार, यहां की राज्य सरकार दुरार सुरू की गई निलांबर, पितांबर, योनदा प्रग्याम एप जो है बहुती महतोपूर्ण नॉस्चनिक अभ्यास में सामिल करने का निरणए लिया है वेरी इंपॉर्डन कोश्चन रहता है और बहुती मुतकुन कोश्चन है माला वार नो junt Bailey में सामिल होने केक separaten भारत ने नहीं लिया है आश्टलीया का थीं के बारत और भारत के साथ भारत ओर भारत जब ये माला वार अभी वहरतमान में 300 के साथ होता हुआ भारत और अमेरिका यानि की USA प्लस जापान ठीक है USA प्लस जापान इन तीनों के बीच में अभी यह होता है लेकिन भारत ने निरनाई लिया कि आस्ट्रेलिया को भी साथ में मालावाट नोसेनिक अभ्यास में सामिल कर लिया जाए ठीक है तो यह जो है अब आस्ट्रेलिया के साथ भी होगा मालावाट सेनिक नोसेन अभ्यास तो यह कोशन भोती मतपूर्ण बनता है नेक्स्ट कोशन है किस भारती व्यक्ति ने मुंबई में एक पेर से 101 बार कूद कर गिनीज वर्ल्ड रिकोर्ड बना लिया है ठीक है तो कूद कर गिनीज वर्ल्ड रिकोर्ड बनाया है वो है सोहम मुखर जी इन्होंने दुबई में अभी हाल ही में दुबई में एक पेर से 101 बार कूद कर गिनीज वर्ल्ड रिकोर्ड में अपना नाम बना लिया है ठीक है ये वर्ल्ड रिकोर्ड इन्होंने बनाया है कॉशन बहुत ही मतवपून रेता है ये हाल ही में किस देश के खिलाड़ी माइकल जेक्सन सन्यास माइकल जेक्सन जो है उन्होंने सन्यास लेने की गोशना की है जो एक फुटबोल खिलाडी है ठीक है यहीं कि माइकल जेक्सन किस देश के है यहीं आपको कोशन में पुछा गया है तो माइकल जो जेक्सन है ठीक है वो कहां के है आश्टेलिया के एक प्लेयर है जो फुटबोल खिलाडी है उन्होंने अभी हाल ही में सन्यास लेने की गोश थी वो है इसकोट मौरिशन ठीक है नेक्स्ट कोश्चन मनता है हाल ही में महामारी कोरोना संक्रमित के चलते किस राज्य की सरकार ने अपने राज्य के अपने राज्य को 31 जुलाई तक लोगडाउन करने की घोशना किया है यानि कि 31 जुलाई तक और अभी लोगडाउन बढ़ा दिया गया है तो इसका जो राइट अंसर हो जाएगा आपका ओप्सन नमबर A यानि की बिहार बिहार ने अभी हाल ही में महामारी कोरोना संक्रमित के चलते अपने राज्य में 31 जुलाई तक लोगडाउन रखा है बिहार की बात कर लिजाए तो बिहार की जो राजदनी है वो है पटना यहां पर वर्तमान में जो CM है वो है नितिस कुमार और राज्यपाल जो है वो है अगला कोश्चन है हाल ही में भारती रेलवे ने एक नया रिकोर्ड बनाया है जिसमें कितने किलोमेटर लंबी मालगाड़ी के परिचालन किया गया है ठीक है तो इसका जो राइट अंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्सन नंबर सी यानिकि 2.8 किलोमेटर ठीके 2.8 किलो रेलवे ने एक नया रिकोर्ड बनाया गया है ठीक है इसमें इतनी लंबी यानिकि 2.8 किलोमेटर लंबी रेलवे इन्होंने एक साथ चलाई है यानिकि परिचालन किया गया है और इसमें लगबख चार इंजन यानिकि चार इंजन ही लगाए लगबख की क्या बात है चार जो है चार इंजन लगाए हैं तो यह एक नया रिकोर्ड बना है भरती रेलवे के लिए जिसमें 2.8 किलो मेटर लंबी माल गाड़ी का परिचालन किया गया है और यह जो गाड़ी है यह नागपूर से माल लेके कोरवा तक पहुची है ठीक है यह नागपूर और कोरवा के जो रेल लाइन है उसी के बेच में ये रिकोर्ड बनाया गया है ठीक है दोस्तों जहाँ पर चार इलेक्टिकल इंजन के द्वारा यह मालगाड़ी का रिकोर्ट का परिचालन किया गया है नेक्स्ट को जो कोश्चन है हाल ही में विस्व यूवा कोसल दिवस कब मनाया गया इसका जो राइट अंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका आप्सन नमबर सी यानिके पंदरा जुलाई पंदरा जुलाई को हाल है में विस्व यूवा कोसल दिवस मनाया गया है ठीके विस्व यूवा कोसल दिवस जो है वर्ल्ड यूथ इसकिल डेस ठीके वर्ल्ड यूथ इसकिल डेस ठीके तो यह जो मनाया जाता है यह पंदरा जुलाई को मनाया जाता है जो तक्निकी प्रस्रिक्षण, तक्निकी के छेत्र में साथिसाथ प्रस्रिक्षण और व्यवसाइक शिक्षा इन सभी में जागरूप करने के लिए विस्व युवा कोसल दिवस मनाया जाता है, ठीके, नेक्स्ट जो कोश्चन बनता है, CRPF के राश्टू व्यापे रक्षा रोपन अभियान का सुभारम किया गया है, ठीके, ये CRPF है, ये आपसे कोश्चन में पूछा गये, तो इसका जो राइट अन्सटर हो जागा, वह हो जागा, आपसे नमबर B यनिकी अमीत सहज जी दौारा, ठीके, CRPF के राष्ट्र व्यापीव रक्षा रोपन अभियान का जो सुभारम किया गया है अमित सा द्वारा ठीकि इसका जो राइट अंसर हो जाएगा वो हो जाएगा अमित सा इन्होंने अभी हाल ही में गुड़ गाउं में इस ती जो CRPF केमपस से वहीं पर अभी हाल ही में राष्ट्र व्यापीव रक्षा रोपन अभियान का सुभारम किया गया है अगला खोश्टन बनता है हाल ही में किस बेंक ने डिजीटल चोपाई का आयोजन किया है यानि कि डिजीटल चोपाई का जो आयोजन किया है वो किया है आपकी नाबाड बेंक द्वारा यानि कि option number B इसका right answer हो जाएगा नाबाड बेंक है इसके द्वारा अभी हाल ही में जो है डिजीटल चोपाई का आयोजन किया गया है यह जो नाबाड की अपनी इस्तापना दिवस है ठीक है नाबाड की बात कर लिजाई तो इसकी इस्तापना जो 98 में यानि कि 1982 में हुई थी ठीक है तो नाबाड जो है इसने अपने 49 वा जो इस्तापना दिवस आया यानिके अभी हाल यह में 49 जो इस्थापना दीवस्ता इसी पर डिजिटल चोपाई की स्थापना करने का आहोजन किया गया है यानिके जो नाबाट की स्थापना कब होई ते 1982 में ठीके नाबाट की फुल पुड़ों में वो होती है अभर थिषर यामो फुर्पों है जिसकी स्थापना 1982 में हुई ती जिसकी स्थापना 1982 में और इसका वर्थमानमें मेंbek जो मुख्याल है वो है मुमबई मैं और वर्तमान में जो इसके चेयर में वो है गोविद राज चित्रान ठीक है इसके जो वर्तमान में चेयर में वो गोविद राज चित्रान ठीक है इसके जो वर्तमान में चेयर में वो गोविद राज चित्रान ठीक है नेक्स्ट कोशन बनता है हाल ही में बांगला देश में भ स्वामी । तो अभी हाले में जो दूराई स्वामी जी है इन्हों ने बांगलादिस में भारत का अगला राजदूर्द के रुप में पदवर समाला है बात कलिजाए यहां पर चार फिक्त की तो विक्रम दूरादिस जो है बांगलादिस के अगले राजदूद बने हैं और जो रुद्रेट टंडन है यह अफगानिस्तान के हैं ठीक है अफगानिस्तान के जो है अगले राजदूद बने हैं जो भारत की तरफ से राजदूद न्यूक्ट किये गए हैं विदेशों में तो अफगानिस्तान के लिए किये रुद्रेट टंडन और बंगलादेस के लिए की गए विक्रम दुरासाई हैमंत कोटवाल जो है हैमंत कोटवाल को अभी हाल ही में चेक गंडराज जो चेक गंडराज दे से वहाँ पर भारत का अगले राजदु निक्त किया गया है और विद्दुनायर जो है इन्हें तुर्केमिनिस्तान में किया गया जो कल के वीडियो में मैं आपको बताया था विद्दुनायर जो है तुर्केमिनिस्तान में भारत के अगले राज़त निक्ट किये गये है ठीके तो इन चारों के बारों में आपको पता होना चीए अभिहाली की घटना है विक्रम दुरासाई जो है बांगलादेश से संबन दीते रुद्रेट टंडन रुद्रेट टंडन के बाद कर ली जाए तो ये अफगानिस्तान से संबन दीते और हेमेंट कोटवाल जो है हेमेंट कोटवाल जी को अभिहाली में चेक गंडराज और विद्धुनायर को तुर्क्य में निस्तान में भारत का अगला राजदुत न्यूक्ति किया गया है वीडियो अच्छो लगा हो तो दोस्तो लाइक, शेर, सस्क्राइब और प्रेज़ तो बेल अग्या दबा देना ताकि आने होल वाई हर वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिलता रहा है, जै ही, जै भारत मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में